कि ज्योतिष आखिर है क्या, इसे हम कैसे समझें?
ये हंड्रेड परसेंट साइंस है,
हम्म, हम्म।
रिसर्च का विषय है बहुत बड़ा।
जी।
और हमारे यहाँ तो धूप को, पानी को, सूरज को, मिट्टी को, सबको भगवान ही माना जाता है।
बिल्कुल
तो ये भी एक शक्ति है, ये एक साइंस है।
जी। हम्म, हम्म।
अगर हम इतनी बड़ी साइंस को भी भगवान कहे तो कोई गलत नहीं है, ये अच्छा है।
जी।
किसी भी इंसान की अगर शादी कराई जाती है तो बिना कुंडली मिलाए नहीं करानी चाहिए, और छत्तीस के छत्तीस गुण होते हैं, ये सब मिलाना बहुत ज़रूरी माना जाता है। तो ऐसा क्यों होता है गुरुजी, मैं आपसे जानना चाहूँगी।
जो इंसान गुण मिलवा के शादी करता है,
जी।
नाइन्टी परसेंट उसके साथ धोखा होना तय है,
हैं।
ऐसा क्यों गुरुजी?
क्योंकि गुण मिलान की जो पद्धति रियल में थी
जी।
जी।
वो तो खो चुकी है।
जी।
बस यहाँ पंडित भाई गुण मिला रहे हैं और छत्तीस गुण मिले हुए तो डिवोर्स के लिए खड़े हैं।
अब अब कैसे फिर गुण मिलाना?
नमस्कार दर्शकों, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे पॉडकास्ट में। मैं हूं आपके साथ आमिर खान। एक नया पॉडकास्ट आप सभी के सामने आज फिर लेकर आए हैं। आज का पॉडकास्ट बेहद खास रहने वाला है क्योंकि लगातार आप लोग हमारे पॉडकास्ट देख रहे हैं जिसमें नए नए लोगों से आपको मिलवाते हैं, ऐसी पर्सनैलिटी वो होते हैं जिनसे हम बात करते हैं, हमारे जीवन में बदलाव आता है और हम हकीकत से रूबरू होते हैं। आज का पॉडकास्ट सबसे अलग है। आज बात होगी ज्योतिष को लेकर। ज्योतिष के ऐसे रहस्य आज आप लोगों को बताएंगे, ज्योतिष की ऐसी गुप्त बातें आपको बताएंगे जिससे अभी तक आप लोग अनजान थे। आपके जीवन में ज्योतिष का क्या महत्व है इस पॉडकास्ट में आप लोगों को पता लगने वाला है, क्योंकि आज के जो पॉडकास्ट में हमारा खास मेहमान है वह है गुरुदेव GD Vashist जी, जो किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है। तो गुरु जी का स्वागत करेंगे। गुरु जी बहुत बहुत स्वागत है आपका, नमस्कार हमारे पॉडकास्ट में।
खुश दाता सुखी रखे प्रभु।
गुरु जी, जैसे मैंने कहा कि आप किसी भी परिचय के मोहताज नहीं है, बच्चा बच्चा आज आपको जानता है कि हाँ गुरुदेव GD Vashist जी, जिनके माध्यम से उनके जीवन में बदलाव आते हैं। मेरा पहला सवाल आपसे यही है गुरुजी कि ज्योतिष आखिर है क्या, इसे हम कैसे समझें?
ये तो बेटा समझने में मुझे पैंतीस साल लग गए थे। <laughs> ज्योतिष जिस तरह जब मैंने सीखना शुरू किया था उस वक्त जो मैं समझता था ज्योतिष वैसा बिल्कुल नहीं है।
जी गुरुजी, अच्छा।
उस वक्त इसके लिए हम सोचते थे कि ये एक दिव्य दृष्टियाँ हैं, परमात्मा की कृपा होती है, साधनाएं हम करते हैं तब प्राप्त होता है। लेकिन आज की तारीख में जो मैं समझ चुका हूँ, ये हंड्रेड परसेंट साइंस है,
जी। हम्म, हम्म।
रिसर्च का विषय है बहुत बड़ा।
जी।
और हमारे यहाँ तो धूप को, पानी को, सूरज को, मिट्टी को, सबको भगवान ही माना जाता है।
बिल्कुल
तो ये भी एक शक्ति है,
जी।
ये एक साइंस है।
हम्म, हम्म।
अगर हम इतनी बड़ी साइंस को भी भगवान कहे तो कोई गलत नहीं है, ये अच्छा है, लेकिन ये हंड्रेड परसेंट साइंस है और ये इतनी बड़ी चीज़ है कि ये हमें स्कूलों में, अपने कॉलेजेस में इसको इम्प्लीमेंट करना चाहिए और बच्चों को हंड्रेड परसेंट साइंटिफिकली वे में ये समझाना चाहिए
जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
कि भाई ज्योतिष जीवन के लिए बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
एग्जाम्पल दूं,
जी बिल्कुल गुरु जी।
किसी इंसान का मंगल खराब हो गया,
ठीक है।
उसको ना मीठा कम पसंद आने लगता है, नमकीन ज़्यादा पसंद आने लगता है, है ना।
अच्छा।
वो हर चीज़ में एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा नमक डाल के खाने लगता है।
ठीक है।
फिर उसके पेट में उसी वजह से गैस, एसिडिटी, कब्ज ज़्यादा बनती है।
हम्म, हम्म,
और जब ये होते हैं तो असर आता है हमारे लीवर पे।
हम्म। जी।
अब लीवर की परफेक्ट वर्किंग ना रहने के कारण इसका असर आने लगता है आंखों की रोशनी पे,
अच्छा जी।
तो यानी कि चश्मे का नंबर बड़ा होने लगता है।
बिल्कुल।
और जब इधर से भी हम हटते हैं, अगर और सोचे, इंसान ऐसा ना इरिटेटिंग नेचर का, बहुत ज़्यादा मेहनत गहराई से सोच के प्लान करने की बुद्धि उसकी चले जाती है और वो जल्दी जल्दी कुछ भी करके ना गलत सही आदमियों के साथ मिलकर के कमाने की सोचता है और अपनी इज्जत का बंटा लगवा के बैठ जाता है।
जी। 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 जी जी।
ये एक मंगल खराब समझाया।
अच्छा।
और ऐसे इंसान में एक जेलस की भावना उत्पन्न होती है, पड़ोसी को बढ़ते हुए नहीं देख सकता, अपने रिश्तेदार को बढ़ते हुए नहीं देख सकता, क्योंकि कहीं ना कहीं ये कुंठा तो है ना, मैं नहीं कर पा रहा, है ना।
जी। जी जी जी।
वो उसकी फ्रस्ट्रेशन ही जेलस के रूप में झलकने लगती है।
अच्छा।
ये मंगल खराब है।
जी।
अब जब किसी बच्चे को ये पता चलेगा कि मेरी जन्म कुंडली का मंगल खराब है, मैंने नमक एक्स्ट्रा नहीं खाना, मुझे बैठ के गहराई से सिनेरियो को देखते हुए प्लान करके आगे तक की सोचनी है, वरना मेरी गंदी आदत मेरे को डुबो देगी।
हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। जी।
ठीक है, अगर ये मैं दोनों चीज़ें करूंगा तो ना तो मेरे लीवर पे इम्पैक्ट आए, ना मेरी आंखों पे इम्पैक्ट आए, ना मेरे अंदर जेलस भावना आए, क्योंकि मैं अब लंबा प्लान करके देर तक काम करना सीख रहा हूँ, कर रहा हूँ। तो सोच बच्चे की वर्किंग कितनी खिल के सामने आएगी,
बदलाव अपना पाए।
आएगा ना।
जी।
तो ये वाले बदलाव लाने के लिए दुनिया के अंदर हमें अपनी शिक्षा व्यवस्था के अंदर ज्योतिष को परम स्थान देना चाहिए।
हम्म, हम्म। जी जी।
फिर गुण होते हैं।
हम्म, हम्म।
एक आदमी एक तरह के ग्रह योग में जो पैदा हुआ, हमें पता वो दिल की और दिमाग की कौन सी गहराइयों से सोचता है
हम्म, हम्म।
जी।
और उसके अकॉर्डिंग इसको दुनिया के अंदर कौन सा काम दिया जाए, है ना।
हम्म, हम्म।
और कौन से इंसान की क्षमताएं इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन ये कम से कम जितना समझाया जाए उतना कर लेता है, तो उसके लिए ये वाली वर्किंग बनती है।
जी। अच्छा।
तो अपने आप को भी हर तरह से जज करना, एनालाइज करना, वो आने लगेगा।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
मोटा मोटा करके इंसान अपने जीवन को समझने लगेगा। जो महादशा, लाल किताब दशा, ये सब जब बदलती है तो उसको ये पता चलेगा कि मेरा जीवन अब किधर मुड़ने लगा है।
अच्छा।
तुमने देखा होगा पचास बावन साल की उम्र में मियाँ बीवी के तलाक हो जाते हैं।
बिल्कुल गुरुजी।
इतने साल क्या कर रहे थे, है ना।
जी।
वो दशाओं का असर, जैसे ही दशा बदलती है वैसे ही मानसिकता बदल जाती है।
तो वो किसी भी आयु में गुरुजी दशा कुंडली की हमारी बदलती है।
किसी में भी। मैंने एक लेटेस्ट नई चीज खोजी है इस बात को हुए चार पांच महीने।
जी। अच्छा गुरुजी।
उसको हम देते हैं इस नाम से, भाग्य की अशुभता की तारीखें।
अच्छा।
ये हम देते हैं। उसमें क्या है, एक खास प्रकार के ग्रह, वो जिस दिन भाग्य स्थान में आता है ना, वर्षफल में, लाल किताब के वर्षफल के अनुसार, वो उस दिन से लेके जब तक उसकी आयु है, समझे ना, जैसे मैं कहूँ सूर्य की बाईस साल है, चंद्रमा की चौबीस साल है, ठीक है, बुध की सत्रह साल है, राहु की अठारह साल, इस तरह से ये लेके उतने जिस दिन आया उस दिन से उतने साल तक उसने भाग्य को अशुभ रखना है।
जी। जी। जी, जी, जी। जी। हम्म, हम्म। जी।
ये दुनिया में कोई नहीं देता, ये हम देते हैं कि तेरा वहां तक जीवन ऐसे चलेगा और यही सीन बन के चलेंगे।
जी। अच्छा। जी।
लोग बोलते हैं अगर हम सिर्फ बात करें राहु केतु की, इनको बहुत कुदृष्टि से भी देखा जाता है, डरते हैं लोग इनसे, लेकिन ये भी बोला जाता है अगर ये साथ में हो तो इंसान को राजा बना देते हैं।
हम्म।
तो उसके बारे में थोड़ा सा बताइए कि सही बात क्या है, इनसे डरना है या नहीं डरना है?
मैं अपने एपिसोडों में और सम्मेलनों में बोलता हूं, राहु जिसे मारे उसे कौन तारे, और राहु जिसे तारे उसे कौन मारे। राहु केतु क्या है?
जी।
राहु जब हम देखते हैं तो क्या देखते हैं? ये इतना हिस्सा।
जी।
अब इतने हिस्से में क्या है? सूंघने की शक्ति, बोलने की शक्ति, देखने की शक्ति, सुनने की शक्ति।
जी।
अब जो सूंघ सकता है उसको पता खुशबू क्या है, जो टेस्ट कर सकता है उसको पता इसका स्वाद क्या है, जो सुन सकता है वो सारे हालात को सुन के जायजा लगा सकता है, और जो देख सकता है वो समझ सकता है।
जी।
तो यानी सारा काम तो राहु का है।
जी।
अब केतु, ये नीचे का हिस्सा सारा, ये तो जो ये सिग्नल भेजता है सिर्फ ये करता है, और क्या है।
जी। जी।
तो कहने का मतलब इंसान की बुद्धि अच्छी होनी चाहिए।
जी।
जो बुद्धि में आएगा, ये तो शरीर तो नाम मात्र का, ये तो चलना ही है, ये केतु तो बेचारा है, जो कुछ है राहु है, समझ गए ना।
जी। जी, जी।
अब राहु क्या है? हमारी कुंडलियों के अंदर सात ग्रह हैं, सूर्य, चंद्र, मंगल, बुध, बृहस्पति, शुक्र, शनि।
जी।
राहु केतु कुंडली में लिखे जाते हैं, आकाश में कोई ग्रह नहीं। ये सातों ग्रहों की जो प्लेसमेंट है हमारी जन्म कुंडली में, उस प्लेसमेंट के आधार पर जो एक संयुक्त एनर्जी बनती है एक, उसे हमारी सोच बोलते हैं, उसका नाम है राहु। अब जो राहु बन गया, राहु के ठीक सातवें स्थान पर केतु होता है, तो जो खोपड़ी में आएगा हम काम तो वही करेंगे, जो दिमाग में सोचा सफर पे तो उसी पे निकलेगा, समझ ना।
जी।
और जो तेरे को अच्छा बुरा लगा उसको वैसे तो क्रिएट करेगा, ठीक है ना। तो इसीलिए राहु केतु एक दूसरे के हमेशा सातवें स्थान पे बैठाया जाता है। और जन्म कुंडली के अंदर सर की जगह राहु को और पाँव की जगह केतु को दी गई है, ठीक है। तो इन सातों ग्रहों की मिलकर के जो एक एनर्जी बनती है, यानी कि सात दाल बना ली तुमने,
जी।
वो सात दालों का जो एक टेस्ट आया ना, वो राहु है, समझ गई।
जी।
तो बेटा ये होता है राहु। अब ये सातों ने मिला के अगर पॉजिटिव बना दिया तो ये राहु बहुत शुभ है, और कहीं ये नेगेटिव होकर के राहु नेगेटिव बना दिया ना, तो कौन नहीं पैदा होता। बड़े बड़े डाकू, बड़े बड़े फ्रॉडियर, बड़े बड़े चालबाज, दुनिया को तबाह करने वाले, दुनिया को आबाद करने वाले, दुनिया के लिए बिना किसी स्वार्थ के अपना आप कुर्बान कर देने वाले, बेटा ये सबके दिमाग में राहु ही था, लेकिन अपनी अपनी जन्म कुंडली वाला। <laughs>
गुरुजी, आजकल हर इंसान सिर्फ फेम और पैसा चाहता है, तो वो कैसे पा सकता है?
हम्म
क्योंकि हर इंसान कहीं ना कहीं सेटिस्फाइड नहीं होता अपनी लाइफ से, वो चाहता है कि और ऊंचाइयों पर जाए।
हम्म
जैसे आप भी अभी भी आप लर्निंग फेज में, अभी भी आप कहते हैं कि मैं सीख रहा हूँ, अभी बहुत कुछ करना है, 35 साल से रिसर्च कर रहा हूँ पर बहुत कुछ बाकी है अभी।
हम्म।
तो ऐसे कैसे आदमी मतलब फेम और जो आप कहते हैं पैसा, वो कमा कैसे सकता है, मतलब एक दृष्टि?
ये ना आज की डेट में ये चीज खो गई है। पहले बहुत अच्छी हुआ करती थी, हर कोई कमाता था। कमाता कैसे था? संस्कारों में बंधा रह के,
जी।
इज्जत की परवाह करके, कहीं कोई हमारी बदनामी ना कर दे ये सोच के,
बिल्कुल,
है ना, चलते थे लोग।
आज की डेट में कहते हैं परवाह किसने, पैसा कमाओ, यहां से कुंडी लगती है यहां लगाओ, यहां से कोई मोटा कमीशन खा सकते हैं तो चलो एक फ्लैट ही बनेगा। ये मानसिकता है आज की। पहले लिमिटेड लोग थे तो इज्जत की ज़्यादा भंडी उड़ जाती थी, वो बाद में ज़िंदगी में कोई आता नहीं था। अब ये है कि ज़िंदगी में दो तीन चार पाँच आदमी को मोटा मोटा लूट लेता है इंसान। लेकिन हर चीज़ की एक हद होती है। हमारा माहौल जिस दिन जान जाता है ना कि ये फ्रॉडियर है, ये कैंची मारता है, ये कमीशन खाता है, बेटा उसका आगे का जीवन तो सत्यानाश हो जाता है। पर उसकी मानसिकता ये होती है मैंने मोटा कमाना है। मोटा कमाया कैसे जाता है? खुद की रिसर्च, खुद की मेहनत, खुद अपने आप को एक अच्छी रेपुटेशन के साथ आगे लेके जाके मार्केट में स्टेब्लिश करना, दुख पाके भी वो इंसान कभी भी मोटा कमा सकता है, क्योंकि आसपास के लोग देखेंगे ये किस तरह से आया है, इसका स्वभाव क्या है, मेहनत क्या है, और ये ठगता नहीं है। वो अपने आप को ज़्यादा राजयोग के काबिल बना सकता है, कमा सकता है। लेकिन जो इंसान कहता है इस कंपनी में गया, चल कन्वेंस के भी ये ले ले, ये फलानी जगह का ये फालतू का ये लगा दे, ये इसमें से ये कमीशन खा ले, ये लोगों की मानसिकता तो है कमाने की, पर ये ज़िंदगी में कभी नहीं कमा सकते, ये हमेशा ही गरीब रहेंगे, समझे ना। अमीरी बहुत मेहनत और चरित्र मांगती है, और गरीबी का चरित्र से कोई वास्ता नहीं है, वो कहीं भी कुंडी मारेंगे। एक तो ये चीज। अब ग्रह योग तो किसी के भी हो सकता है जन्म कुंडली में जो खराब है, तो वहां पर क्या करना है, संस्कार बनाए गए हमारे यहां। परमात्मा का ध्यान करो, हर वक्त ये समझो कि परमात्मा हमारे साथ है, कोई गलत काम मत करो, चरित्रहीनता में मत जाओ, और इसके साथ बड़ों की कदर करो, सबको प्यार से बोलो। ये मोटा मोटे संस्कार बताए गए, छोटों को छोटा समझो, बड़ों के आदर करो। जब एक खराब जन्म कुंडली वाला भी इन संस्कारों पे चलने लगता है, बेटा वो समाज में एक रेपुटेशन क्रिएट कर लेता है, कर लेता है। वो जब बेईमानी नहीं करता तो आसपास का माहौल उस पर भरोसा करने लगता है। ऐसे में अचानक किसी दिन किसी को कोई काम पड़ता है और वो कहता है यार वो फलाना आदमी भरोसे के काबिल है। बस वो जिस दिन अपॉर्चुनिटी मिलती है ना, उस दिन गरीब कुंडली वाला भी अमीर हो जाता है।
मेरा अगला क्वेश्चन इससे रिलेटेड ही था कि मतलब जो आदमी का जो कर्म है वो कर्म क्या उनका भाग्य है वो बदल सकता है कि नहीं?
हाँ, ये देखो जवाब मिल गया, है ना।
जी।
रियलिटी में हमारे कर्म, जो तुम साधनाओं की बात करते हो ना बेटा, वो जो तुमने देख रखा है ना कि रावण ने जंगल में जाके तपस्या करी और करके भोलेनाथ से लंका का वरदान ले लिया, किसी प्रैक्टिकल एंगल से तुम्हें लगता है?
उन्होंने सोने की लंका का जो वरदान लिया, ये सत्य बात है कि ऐसी शक्तियां भोलेनाथ ने दी कि वो सोने की लंका बना पाया। समझे? आज भी तुम सोने की लंका बना सकते हो, शर्त यह है कि तुम अपने आप को असूलों की भट्टी में जलाओ, अपने असूल बनाओ, वर्किंग आवर फिक्स करो, ज़्यादा वाले फिक्स करो, कम वाले ना फिक्स करो, शेड्यूल पे बने रहो, मानसिकता को इधर उधर भटकाए बिना फोकस होके काम करो, तुम भी सोने की लंका बना सकते हो। समझे? जब कुंडली खराब भी होती है, उसके अंदर कुछ खास गुण होते हैं। जैसे आज ही की बात बताता हूँ, एक बच्चा वहां पे आके बैठा हुआ है, उसने आके कहा, कहता गुरुदेव मैंने आज तक के आपके जितने एपिसोड है वो सारे लिखे हैं, इतने बड़ा थद्दा लेके आया हुआ था। मैं ठीक है, मैंने अपने असिस्टेंट को दिया, मैं कहा देख बेटा जरा तोल के। कहता गुरुजी नो डाउट इसने लिखा तो है सब कुछ। कहता ये कह रहा सब कुछ लिखा है, कैसे? कहता सारा तो कोई लिख नहीं सकता, आपके इतने ज़्यादा एपिसोड है। मैं बेटा इसकी पॉजिटिविटी एक ही है कि ये लिखता रहा, लिखता रहा, फोकस होके सुनता रहा, लिखता रहा। कहते हाँ। मैं वो काम ढूंढा, उसके पास काम तो है नहीं। कहता हाँ। मैं कहा उसकी मंगल की दशा अब शुरू हुई है जो पराक्रम दिखाती है। मैं टिक वो सकता नहीं क्योंकि सूर्य खराब है उसका दसवें घर का। मैं ऐसे कर तांबे का पैसा तैंतालीस दिन जल प्रवाह करवा के अपने पास ही काम पे रख ले, मैं जितना तेरा राइटिंग का काम है ये पूर्ण कर देगा। <laughs> उसको जॉब मिल गई।
जी।
लेकिन कैसे मिली? उसने एक शुभ कार्य किया, किसी का भक्त बन के उसने लिखा।
जी।
जी।
तो इसीलिए जब कोई हनुमान जी बनता है बेटा, उसको राम के पास से सब कुछ मिलता है। और आप भी अगर किसी पे आंख बंद करके विश्वास करके उसके काम में लगोगे ना, तो बेटा वो आपको एक ना एक दिन मालो माल जरूर करेगा। भाई शर्त वो राम राजे होना चाहिए, <laughs> राम का भक्त।
गुरुदेव, अ, मेरा एक प्रश्न था इसी से रिलेटेड, जैसे कि आपने अभी बताया जो व्यक्ति आपके पास जॉब के लिए आए थे उनका मंगल खराब था या सूर्य खराब था, जो चीज़ें आपने बताई।
हम्म,
अब यही प्रश्न है कि लोग बोलते हैं, ज्योतिष बोलते हैं कि अगर इस तरह से ग्रह खराब चल रहे हैं तो उनके ratna धारण करके उनको बैलेंस किया जा सकता है।
हम्म, हम्म।
क्या ये ठीक है? क्या ये पद्धति काम करती है?
नमक में क्या तुम और नमक मिलाती हो? चीनी में और चीनी मिलाती हो? दूध में और दूध मिलाती हो? और आटे में और आटा मिलाती हो? नहीं, ऐसे नहीं होता। जो ग्रह खराब है उसका नग पहनना बहुत खतरनाक होता है।
जी। जी।
अच्छा।
तो कोई और ग्रह के ratna पहनकर उनको बैलेंस किया जा सकता है?
हाँ हाँ बिल्कुल, मैं वहीं पे आ रहा हूँ, <laughs> वही आ रहा हूँ।
अच्छा। जी।
जो ग्रह खराब हो उसका नग पहनाने का मतलब उसे और खराब करना, समझ गए ना?
जी।
क्योंकि उसकी ताकत तो पहले ही खराब कर रही है,
हम्म, हम्म।
जी।
अब उसकी ताकत को बढ़ाओगे वो और खराब करेगा कि अच्छा करेगा?
खराब करेगा।
खराब करेगा। जी।
सिंपल सा लॉजिक है, ठीक है। ऐसी अवस्था के अंदर हमें उपाय करके उसकी एनर्जी को कम करना होता है,
हम्म, हम्म।
जी। जी।
और उसका जो दुश्मन ग्रह है जो शुभ फल देने के लिए बैठा है लेकिन उसकी ताकत के आगे उसकी नहीं चल रही, जिसकी नहीं चल रही लेकिन वो शुभ है, उसका नग पहनाओ, देखो कितनी जल्दी सब कुछ फर्क पड़ता
जी। जो शुभ है उसकी शक्ति को बढ़ाना है।
है। एग्जैक्टली, जो एक अच्छे कर्म पे बैठा हुआ तुम्हारी जन्म कुंडली के एक अच्छे स्थान पे बैठा है, जो तुम्हें वाकई में कुछ दे सकता है और पॉजिटिव भी है, आप पहना के देखो।
जी। जी। जी।
ratna सच में कार्य करते हैं गुरुजी, क्योंकि आमतौर पर हम देखते हैं ना बहुत सारे ज्योतिष ऐसे हैं जो सबसे ज़्यादा ये फोकस करते हैं कि आप ratna पहनो, आप कुंडली के अनुसार ratna पहनो, राशि के अनुसार या कुंडली बताती है हमें कि ratna कौन सा पहनना चाहिए।
आमिर मेरे यहाँ एक दिन आओ,
जी गुरुजी।
मेरी सुबह से लेकर रात तक क्लाइंटेशन चलती है, बाहर पेपर निकाल के देखना कि किसी एक को भी नग लिखा मैंने,
बिल्कुल गुरुजी। मैंने गुरुजी आपके हाथों में भी नहीं देखा सच में।
है ना? नहीं मैं पहनता था, ऐसी बात नहीं, मैंने अभी उतारे क्योंकि अब ठीक है मेरा समय बदल रहा था, मैंने वो उतार दिए, ठीक है।
जी। जी। हम्म, जी।
महीने में तीन या चार नग लिखता हूँ मैं, पांच नग लिखता हूँ जो अपने हाथ से लिखता हूँ।
अच्छा गुरुजी। हम्म, हम्म, हम्म।
फाइल में तो जन्म कुंडली में तो जाता है कि ये आपके लिए शुभ है, वो मैंने बड़े सोच समझ के लिखे हैं कि कोई नुकसान ना करे, ठीक है।
जी। हम्म। जी।
पर वो जीवन के अलग अलग फेसेस में होता है। जो मेरे पास है मेरे को तो पता है कब ज़रूरत है, तो जब ज़रूरत है तो मैं बता देता हूँ, नहीं तो नहीं बताता मैं, ये चीज़ है। तो जिस ज्योतिषी के पास बाहर बैठ के देखो, अगर हर किसी के पेपर में नग लिखा हुआ है ना, समझ लो ये फ्रॉड ज्योतिषी है।
90% गुरुजी ऐसा हम देखते हैं कि सबसे ज़्यादा फोकस आप ratna पहनिए, आपकी परेशानी दूर हो जाएगी।
मैं वही कह रहा हूँ, ये फ्रॉड ज्योतिषी है। और आप उनके घर पे जाके देखो, उनके बच्चों ने नग नहीं पहने होते, कारण ये कि उनको अपनी विद्या पे विश्वास ही नहीं। <laughs> और मेरे घर पे आके देखो आमिर, मेरे घर में आठ साल का बच्चा भी है, उससे आप ये पूछ के देखना कि इन दिनों में तो उपाय कौन सा कर रहा है, आपको वो बताएगा।
जी। जी गुरुजी।
बड़ों की तो बात अलग है,
जी जी जी।
जी गुरुदेव, जैसे कि अपने उपाय की बात की तो बहुत सारे जो अ, ज्योतिष होते हैं या अभी बात करें सोशल मीडिया पर ही बहुत सारे उपाय चल रहे हैं।
समझे ना।
अच्छा, क्या सैलरी नहीं बढ़ रही है, ये उपाय कर लो। घर में कलेश है, ये उपाय कर लो। तो क्या जो उपाय होते हैं सबके लिए कॉमन होते हैं या राशि विशेष या कुंडली देखकर ही उपाय बताए जाते हैं?
इन दिनों में ना सोशल मीडिया पे कुछ एक चीज़ें तो बहुत प्यारी चल रही है उनमें ना आजकल के पढ़े लिखे समझदार रिसर्च बुद्धि वाले बिल्कुल यंग बच्चे आए हुए हैं जो हमारे वेदों में से चीज़ें निकाल के ला रहे हैं और बता रहे हैं।
जी। जी। जी।
उनको देख के ना मन प्रफुल्लित हो जाता है, खुश हो जाता है कि ये चलो भविष्य में इस पीढ़ी की शुरुआत हुई जो आगे कुछ ना कुछ तो और भविष्य में लोगों को बना देंगे अपने जैसे, है ना। ज्योतिषियों के नाम पे मैं अगर कहूं 99% फ्रॉड और धोखा चल रहा है। जो बड़ा सुंदर सा गेटअप बना के एक प्रभावशाली वाणी के अंदर वो जो बोलते हैं ना, बेटा वेद में ज्योतिष विज्ञान में कहीं पर भी उसकी कोई एक लिखित नहीं है, पर वो बोल रहे हैं। अब दुनिया दुखी है, वो अपने परमात्मा को तलाश कर रही है, वो उसको तलाश कर रही है जो उनको रास्ता दिखा सके। उनको जब बिना कोई मेहनत किए वहां पर वो जो रील मिल जाती है ना, वो उसको भगवान समझ लेते हैं,
सबसे ज़्यादा ट्रेंडिंग गुरुजी यही चल रहा है।
अब वायरल हो जाती है।
वायरल हो जाती है।
जी।
फिर ऊपर से वो धन पाने के मंत्र, मशूका पाने के मंत्र,
<laughs> जी।
बिल्कुल।
सर
है ना।
जी, ये तो बहुत चल रहा है।
इसी पे ना मेरा एक और एक और सवाल है इसी पे। एक सोशल मीडिया पे अभी सबसे ज़्यादा कोई कॉमन चीज़ चल रही है वो है ब्लैक मैजिक, कि अगर आप पे किसी ने जादू कर दिया है, काला जादू कर दिया है, ये उपाय कीजिए, वो उपाय कीजिए।
हाँ।
तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि ब्लैक मैजिक होता है कि नहीं?
चाचा ताऊ कितने हैं तेरे?
<laughs> मेरे मेरे चार।
चार है ना?
जी।
हाँ। उनके आगे की रिश्तेदारी भी तो जानती होगी।
दूर से जानती हूँ, वैसे क्लोजली नहीं।
हाँ, उनके ससुराल ससुराल है पास पास वाले जानती है ना?
<laughs> हाँ। हाँ।
मासी मामा कितने हैं?
मेरे पांच पांच मामा हैं, एक मासी।
है ना?
हम्म।
उनके थोड़े बहुत ससुराल वालों को भी जानती होगी, और बाकी तुम्हारे और भी होंगे।
जी। जी।
इनमें से किसको देखा जादू टोना करते हुए तुमने?
नहीं, मेरे घर में तो मैंने किसी को नहीं देखा।
तेरी रिश्तेदारी में देखा?
नहीं।
कभी नहीं देखा?
नहीं। पर गांव में ना जनरली लोग कहते हैं कि काला जादू हो जाएगा, इसके घर पे मत खाओ, उसके घर में मत खाओ।
तो दुनिया
मैंने सुनी है पर मैंने कभी खुद इम्प्लीमेंट नहीं किया क्योंकि मैं बिलीव नहीं करती।
ये एक ना जहर है जो फैला दिया गया स्वार्थी लोगों द्वारा, स्वार्थी लोगों द्वारा।
जी। हम्म,
मैं आज इसका पूरा खुलासा कर देता
जी।
हूं। जब कोई ज्योतिषी नहीं होता, जब कोई शक्तियों वाला बाबा नहीं होता,
हम्म, जी।
और वो निकम्मा कहीं से भी कुछ नहीं कमा सकता ना, वो फिर एक साधु का भेष धर के बैठता है।
हम्म,
तो वो तो अपनी मानसिकता से लड़ रहा था और सामने से भाव में कोई चला गया, जाके प्रणाम कर दिया और अपना दुख बता दिया।
हम्म। हम्म।
अब उसको लालच है, खाने के लिए पैसे नहीं, ज़रूरतें पूरी करने के लिए पैसे नहीं, सामने वाले से पैसे भी लेने हैं।
हम्म।
अब उसको और कुछ नहीं समझ आया। उसने कहा तेरे ऊपर किसी ने कुछ कर दिया है, तेरे ऊपर भूत का साया है, भूत तो नजर आता नहीं, साया है,
हम्म। <laughs>
तेरे को किसी ने रोक रखा है, एक जिन्न है जिसने बांध रखा है।
हम्म। <laughs>
अरे भाई अगर वो इतनी बड़ी ताकत है, दिखा तो दे कहाँ है,
जी।
कोई तो उसकी निशानी दे, अगर वो इतनी बड़ी ताकत है।
हम्म। हम्म।
अब भोले भाले लोग ये तो मानते नहीं, ये मान जाते हम पे किसी ने कुछ कर रखा है।
जी।
अब कुछ कर रखा है, अब उसको तो उसकी रिश्तेदारी नहीं पता, पड़ोस नहीं पता, इसकी दुश्मनी किससे है ये नहीं पता।
जी। जी।
सबसे आसान तरीका, तेरे ना पड़ोस में कोई रहती है, उसके ना यहाँ पे कोई निशान होना चाहिए, सामने वाला वो फलानी है ना, उसके वो निशान है, हाँ बस उसी ने ही, उसी ने कर रखा है, पड़ोस खराब।
<laughs> हम्म।
तेरे रिश्तेदारी में किसी ने कर कर रखा है, तेरी ननद कितनी है, तीन, हाँ इन्हीं में से कोई लग रही है, है ना।
हम्म।
इस तरह से करके वहम, और ये करके परिवार के परिवार बर्बाद हो रहे हैं, लड़ रहे हैं एक दूसरे के साथ।
हम्म।
और उनका क्या है, जितनी देर में जितने वो पैसे देंगे बस उनकी वो कमाई, उनका वो दिन चल गया, इसकी ज़िंदगी बर्बाद हो गई, इसके रिश्तेदारी बर्बाद हो गई।
जी। जी। जी।
ये सब कुछ चल रहा है बेटा दुनिया में।
मतलब ये भ्रांतियां हैं जो फैलाई जा रही।
ये हंड्रेड परसेंट भ्रांतियाँ हैं और नाकाबिल लोग जो इस लाइन में आए हुए हैं उनकी ये करनी है, समझ गए।
हम्म। हम्म। जी।
इधर ये हो गया, ये एक हिस्सा हो गया।
हम्म।
ब्लैक मैजिक नाम की चीज़ होती है, पर एक ब्लैक मैजिक करने वाला इंसान बेटा दसियों साल आग में तपा हुआ होता है और तरह तरह की चीज़ें वो उसने की होती है, लेकिन जिस दिन वो सीख जाता है ना इन शक्तियों को, उस दिन किसी पे भी कुछ भी करना बंद कर देता है कि ये नहीं किया जा सकता। उसके लिए बाएं हाथ का खेल है वो करना, लेकिन वो कभी नहीं करेगा। और दो सौ, पाँच सौ, हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, लाख रुपए के लिए तो बिल्कुल नहीं करेगा।
ऐसा क्यों?
बेटा उसकी इतनी तपस्या जिसको नोटों से तोला ही नहीं जा सकता, ये तपस्या करने के पीछे उसकी वो मंशा ही हट गई पैसा कमाने की, वो अपने आप में तृप्त हो जाता है, समझ गए ना। और अपनी छोटी छोटी ज़रूरतों को वो पूरा करता हुआ बड़े सहन शक्ति के साथ जीवन बिताता, उसको पैसे का लालच ही नहीं होता।
जी।
ऐसे लोग हैं, जानता भी हूं, लेकिन जो पैसा कमा रहे हैं बेटा वो तांत्रिक नहीं होते, होते ही नहीं। लोग ये डर के मारे कि ये तांत्रिक है तो डरते हैं, लेकिन वो तांत्रिक नहीं होते, तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ सकते क्योंकि है ही नहीं कुछ उनके पास, ठीक है ना ये चीज।
जी। जी।
लेकिन अब ये ऊपरी शक्तियों की बात करें, ये है ये हमारे शरीर के अंदर की जो ऊर्जा है ना, ये सच में जो गीता में लिखा है कि इंसान मरता है, आत्मा नहीं मरती। लेकिन अब आत्माओं का भी सीन है। आत्माएं तीन प्रकार की हैं, इनको तीन कैटेगरी में रखा गया है, ए, बी और सी। जो सी कैटेगरी की आत्माएं वो धरती पर रहती है। ये वही है अतृप्त लोग जो ना जीने हैं ना, ना जीते हैं ना जीने देते हैं। घर पे जिनको समझाया नहीं जा सकता, जिनको सेटिस्फाई नहीं किया जा सकता, जिन्होंने खुद कुछ करना नहीं और दूसरे के किए में कमी निकालनी, ये सारी सी क्लास आत्माएं हैं, यहीं रह जाती हैं। दूसरे वो लोग हैं जो कंप्रोमाइज करना चाहते हैं, जो फैमिली के अंदर भी भाई को बहन को लड़ने से बचाते हैं, भाई को माता पिता से लड़ने से बचाता है, वो जो मीडिएशन का फैमिली में काम करता है ना, वो उसको भी संभालता है, उसको भी संभालता है, है ना। ये बी क्लास आत्माएं हैं। और ए क्लास आत्माएं कौन है? जो आज धरती पे भी सैकड़ों कर्मचारियों को, हजारों कर्मचारियों को जो रोजी रोटी दे रहा है ना, उसका माइंडसेट इतना बड़ा हो गया है कि वो किसी की भी छोटी छोटी गलतियों की तो परवाह ही नहीं कर रहा, बस उनको चलाई जा रहा है, नौकरी भी देर तक दिए जा रहा है, उनको फैसिलिटियाँ भी दिए जा रहा है। बेटा ये ए क्लास आत्माएं, ये ए क्लास आत्माएं सच में बादलों के पार रहती हैं। इनका स्थान वहां पे है जिसको स्वर्ग बोला जाता है। ये वहां रहती हैं, ये नीचे नहीं आती धरती पे। ये जो बी क्लास आत्मा है ये कोऑर्डिनेशन का काम करती है, नीचे की बात ऊपर, ऊपर की बात नीचे, पर इनका एक्सेस इधर भी है उधर भी है।
मीडिएटर।
और ये जो सी क्लास है ये थोड़ा सा भी उड़ नहीं सकती, ये यहाँ किसी कोने के अंदर पड़ी होगी, वहाँ पीपल पे लटकी हुई होगी, वहाँ खेत के रास्ते में होगी। अब इनको मौका चाहिए, जो कमजोर ग्रहों का हो ना, बस उसको चिपक जाती है।
गुरुजी मुझे तो अभी डर लग जी।
हम्म।
वहां पर आकर के यहाँ एक अच्छे तांत्रिक मिलते हैं जो बड़े धक्के खाने के बाद कोई मिलता है,
जी।
जी।
और आप उसके पास जाके देखो वो ज़्यादा कमा भी नहीं रहा होता और वो उतार देता है, है ना।
जी। हम्म।
ये तो आम प्रैक्टिकल में मिलने वाली चीज़ है,
जी।
हम्म, हम्म, हम्म।
है ना, ये चीज़। तो अब बड़ी बात सुनोगे,
जी जी।
जी बिल्कुल।
बिल्कुल गुरुजी।
कभी किसी ने भगवान को देखा है?
नहीं गुरुजी, क्योंकि भगवान हमारे अंदर है, हमारी आत्मा में, यही कहा जाता है, लोग यही कहते हैं।
नहीं बेटा, सुन आगे अभी। ये जो एक क्लास आत्माएं ऊपर बैठी हुई है ना, ये सच में भगवान जितनी ताकत लिए हुए।
अच्छा।
और वो जो एक क्लास आत्माएं हैं, जब कोई मंदिर में, मस्जिद में, गिरजाघर में जाकर के रोता है ना कोई, वो जो दिल से रो रहा होता है, और जिसने सच में वो सच का हामी होता है, उसको वो सच मिल नहीं रहा होता, जब वो रो रहा होता है ना, तो ये बी क्लास आत्माएं मैसेज लेके जाती है ए क्लास के पास कि फलाना बहुत टूट चुका है,
हम्म।
कहीं उसका विश्वास ना उठ जाए।
हम्म।
तो उस दिन वो एक क्लास आत्मा धरती पे आके उसकी मदद करती है।
अच्छा।
इसको कहते हैं भगवान ने सुन ली,
जी, जी, जी।
इसको कहते हैं भगवान ने सुन ली। समझ गए?
हम्म।
अब तुम्हारे लिए तो वो भगवान ही है,
बिल्कुल, बिल्कुल।
बिल्कुल, बिल्कुल।
रूप तो तुमने देखा नहीं, लेकिन ये जो ऊपर बैठी हुई हैं, इनके लिए ब्रह्मा विष्णु महेश एक ही हैं, इनके लिए जीसस और अल्लाह एक ही है, इनको कोई फर्क नहीं है।
हम्म।
समझ गए? ये जो एक दूसरे के लिए धरती पे रह के कट मर रहे हैं ना, हाँ, मेरा ये भगवान, मेरा ये भगवान, ये सारी सी क्लास आत्मा है। बी क्लास वाले को भी इससे मतलब नहीं है और ए क्लास वाले को भी मतलब नहीं है, सिर्फ सी क्लास वाले को मतलब है, ये भगवान मेरा, तू कैसे बोला।
जी। गुरुजी ये भी कहते हैं कि बहुत से ज्योतिष को हमने सुना है कहते हुए, वीडियोस भी देखी हैं कि कुंडली से भी ये बता देते हैं, बताया जाता है कि आपके ऊपर किसी ने कुछ करा रखा है।
हम्म।
क्या कुंडली सच में बताती है कि हमारे ऊपर किसी ने कुछ किया हुआ है या जादू टोना ये सब करा रखा है?
बिल्कुल सही कह रहे हो। अभी तुमने मेरी बात पे गौर नहीं किया था कि जिनकी जन्म कुंडली कमजोर होती है उनको ये चिपट जाते हैं।
कमजोर।
जिसकी अपनी बुद्धि बहुत दूर तक सोच नहीं सकती, जो इंसान खुद इनसिक्योरिटी में जीता है और हर
जी।
जी।
वक्त डरा हुआ रहता है, जिसकी अपनी विल नहीं होती, जो खुशी के माहौल में बहुत खुश हो जाता है और देखता भी नहीं चोट कहाँ लगेगी,
हम्म, हम्म। हम्म।
जी।
हम्म, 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 हम्म।
समझे? यानी कि समझदारी का अंश थोड़ा कम होता है और उदासी में बहुत डूब जाता है, समझ गए?
हम्म, हम्म। जी।
ये कुंडली कमजोर के सिम्टम्स है।
अच्छा।
इन्हीं लोगों को डिप्रेशन जल्दी आता है, समझ गए ना? ये कमजोर कुंडली वाले जब कभी ऐसे इलाके से गुजरते हैं तो इनको ऊपरी हवा लगने के पूरे पूरे चांसेस होते हैं।
तो वो नेगेटिव एनर्जी इनको कैच कर लेती है।
हाँ, पहले क्या था, दोपहर के वक्त में उधर खेतों की तरफ नहीं जाना,
जी जी।
हम्म, हम्म।
दोपहर के वक्त में फलाने एरिया में नहीं जाना, वो फलाना घर है उसके पास से नहीं गुजरना इतने
बिल्कुल।
हम्म।
बजे के बाद, ये सत्य थी बातें।
जी, जी।
जी।
आजकल तो इन्होंने छोड़ा ही कुछ नहीं, शहर को तोड़ तोड़ के वहां ऐसी बिल्डिंगें बना दी, भूतों के रहने की जगह छीन ली।
गुरुजी इसमें एक चीज़ और जोड़ देता हूँ मैं। बचपन में हम सुनते आ रहे हैं, बचपन में हमारे बड़े कहते थे दोपहर के टाइम पीपल के पेड़ के नीचे से नहीं जाना या बैठना नहीं।
नहीं जाना, हाँ, हाँ, बिल्कुल नहीं।
इनफैक्ट रात में भी, रात में भी नहीं गए।
बेरी के पेड़ पे, पीपल के पेड़ पे, कीकर के पेड़ पे आम रहते थे ये,
जी। हम्म।
अच्छा।
समझ गए ना? तो यार भूतों का घर भी छीन लिया
उनका भी ठिकाना नहीं रहा।
जी।
उनका भी ठिकाना नहीं रहा, वो बेचारे पता नहीं कहाँ कहाँ भटक रहे होंगे, देख रहे होंगे।
जी।
उनकी गलती नहीं है कायदे से।
नहीं, उनकी गलती नहीं है।
कुंडली में ऐसे कौन से योग होते हैं गुरुजी जो हमारे बुरे कर्म हमसे करवाते हैं? क्योंकि इंसान खुद से नहीं करना चाहता लेकिन फिर भी उससे गलत काम होते हैं।
बड़ा इतना गहरा क्वेश्चन है ये, और इसकी मैं इतनी बड़ी सच्चाइयां जानता हूं, मैं बताऊं भी तो लोग एक्सेप्ट नहीं करेंगे,
जी। गुरुजी सुनना चाहेंगे लेकिन।
पर हम जानना
है ना।
कुंडली में सातवें स्थान पर बुध बहुत ही खराब अवस्था में हो
जी। हम्म।
तो आदमी अपनी बीवी और अपनी बेटी को भी बेचने से परहेज नहीं करता।
अच्छा।
ये लिखित में होता है।
हम्म, हम्म।
जन्म कुंडली के अंदर मंगल, शुक्र, शनि इकट्ठे हो जाएं
हम्म।
और किसी शुभ ग्रह के साथ टकराव में जुड़ जाएं, इंसान की सेक्स की आग ऐसी भड़कती है कि वो प्रसाद की तरह अपने आप को परोसता चला जाता है, चाहे आदमी हो चाहे औरत हो।
जी। जी, जी। हम्म।
ठीक है। मंगल शनि इकट्ठे हों, किसी, किसी भी अच्छे कर्म स्थान पे बैठे हुए हों और बृहस्पति चंद्रमा बहुत अच्छी पोजीशन में हो, इंसान का काम होता दूसरों को लूटना, खाना, उसको किसी चीज़ से मतलब नहीं, किसी भाव से मतलब नहीं, और उसको डेडिकेटली बस अपना काम ही, जैसे लोग लोगों की ज़मीनों पे कब्जा कर लेते हैं, ज़बरदस्ती चीज़ें हथिया के ज़बरदस्ती साइन करा लेते हैं, ये वो सब कुछ ये वो लोग करते हैं।
हम्म। जी। हम्म, हम्म। अच्छा, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
चंद्रमा खराब पोजीशन में बुध का संबंध लिए हुए आदमी को मतलब नहीं है इंसानियत से, उसने रिश्वत लेनी लेनी है, सामने वाला चाहे गर्क हो जाए कुछ हो जाए, उसको तो रिश्वत लेके ही काम करना है, समझ गए।
हम्म। हम्म, हम्म।
और उधर से ये ग्रह जितने ज्यादा अच्छे होके बैठते हैं ये उतनी ही बड़ी खराबियां करते हैं,
हम्म, हम्म।
और जितने ग्रह कमजोर होते हैं इंसान अच्छे और बुरे के बीच में तुलता रहता है कि ये अच्छा है ये बुरा है, ये अच्छा है ये बुरा है, क्योंकि उसकी किस्मत में उतनी तक की लिखी नहीं।
जी। बिल्कुल। जी। जी, जी।
और जो परवाह ही नहीं करते, तुम देखते ना कई ऐसे एम्प्लॉयर होते हैं कि एम्प्लॉय को कहता भाड़ में जा, बुखार में मर रहा मर, मेरा काम पूरा करके जा।
हम्म। जी। बिल्कुल, बिल्कुल।
और वो अमीर और ये गरीब, उसको तो इंसानियत सूझ भी नहीं रही, और ये इंसानियत के बारे में पूछा क्या इसमें इंसानियत नहीं है?
हम्म, हम्म। हम्म,
अरे इंसानियत नहीं है तभी तो अमीर हो गया। तो ये इतनी बड़ी सच्चाइयां हैं हमें कि सुनोगे तो हिल जाओगे और तय करना मुश्किल हो जाएगा तुम्हें कि कौन से ग्रह में रह के जीना चाहते हो। और अल्टीमेटली जब तुम इंसानियत की बात करोगे तो एक ही बात कहोगे, मेरे थोड़े ग्रह परमात्मा ने खराब दिए, यही अच्छा है, मुझे नहीं बनना वो, क्योंकि उनके पास कुछ नहीं, दिल नहीं होता, समझ गए।
जी।
फिर जो खराब ग्रह वाले मेहनत करके अमीर बने होते हैं वो एक लिमिटेड हिस्सा होता है, ज़्यादा ज़्यादा दो चार पाँच हज़ार करोड़ रुपए तक का मैक्सिमम।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
जो यहाँ तक के अमीर हैं और जो स्ट्रगल करके एक मिड एज के बाद जो लोग अमीर बने हैं, ये बड़े दयालु होते हैं, जाके देख लिया करो।
हम्म, हम्म।
और इनसे ऊपर के जो अमीर है वो दयालु नहीं होते, समझ गए?
जी। अच्छा, ऐसा क्यों गुरुजी?
परमात्मा ने बुद्धि दी है, दिल तो दिया ही नहीं। <laughs> ठीक है ना? तो ये चीज। और जो नीचे वाले तबके के हैं बेटा, इनके ज़्यादातर ग्रह खराब होते हैं।
जी।
जो बहुत जल्दी अर्ली एज के अंदर, छोटी उम्र के अंदर जो अमीर बन जाते हैं, वो गॉड गिफ्टेड होता है, है ना? तो ये लोग भी बुद्धि के प्रतीक ज़्यादा होते हैं,
जी।
जी।
दिल के नहीं। तो ये भी प्रैक्टिकली सारी ज़िंदगी चलाते हैं, कहीं कहीं भला भी कर देते हैं।
जी। जी गुरुजी, मैं आपसे ये जानना चाहूँगी, जैसे कि आपने अभी बताया था, बहुत सारी चीज़ें आपने बताई, इसमें से एक मेरा ये प्रश्न ये है कि बहुत से लोग बोलते हैं कि काला धागा पहन लेते हैं तो नेगेटिव एनर्जीज दूर रहती हैं, चाहे हम पैर में पहन लें या गले में पहन लें या बाजू में बांध लें, तो क्या ऐसा संभव है? क्योंकि बहुत से लोग ये भी जानना चाहेंगे, आपने बता दिया कि पास-पास खड़ी रहती हैं नेगेटिव एनर्जीज, तो उनसे बच के कैसे निकले, तो ये जानना चाहूँगी।
मैं तुम्हें एक बात बताता हूँ, ये साइंस है, हंड्रेड परसेंट साइंस।
बिल्कुल।
आठवां घर मौत का है
जी।
और ज्योतिष के अंदर ये साफ तौर पे लिखा आता है कि जब भी मृत्यु देने वाला घर आठवां बन जाए, जो कि है ही, बहुत सारे ग्रह वहां आकर के मौत नहीं देते, उम्र देते हैं, लेकिन कुछ ग्रह आकर के वहां सीधी मौत देते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी।
ये मौत आती कब है? जब आठवें घर के अंदर ये ग्रह आ जाए, लेकिन जन्म कुंडली के तीसरे घर के अंदर ग्रह ना हो तो मौत निश्चित है।
हम्म, हम्म। अच्छा।
ये मरेगा, चाहे बीमारी से मरे चाहे एक्सीडेंट से मरे।
जी।
लेकिन तीसरे घर में ग्रह ना होने पे ये होता है।
अच्छा।
तो हमारे ऋषि मुनियों ने क्या किया, यही जो वेदों के चक्षु है ज्योतिष, इससे देख के उन्होंने हमारे यहां एक असूल बना दिया, संस्कार बना दिया कि किसी भी संस्कार पे
जी। जी।
अच्छे बुरे कोई भी, वो कलावा जरूर बांधते हैं।
हम्म।
जी।
मंदिर में वैसे ही पूजा करने जाओगे कलावा बांध देते हैं।
बिल्कुल गुरुजी।
तो ये कलावे का मतलब जानते हो?
नहीं।
तीसरा घर आबाद करना। अब कलावा होता कौन से रंग का है? दो ही रंग का होता है, एक लाल एक पीला।
बिल्कुल गुरुजी।
तो तीसरे में सॉलिड बृहस्पति बैठा दिया तो मतलब ही नहीं हिल जाए, और तीसरे में सॉलिड मंगल बैठा दिया मतलब ही नहीं कोई ग्रह हिल जाए।
हम्म, हम्म।
तो ये कलावा बांधने से ही मौत टल जाती है। ज्यादातर दुनिया के अंदर एक्सीडेंटली मरने वाले लोगों की आप सिर्फ कलाई देखो, उसके ऊपर कलावा नहीं मिलेगा। और जिनकी कलाई के ऊपर कलावा बंधा हुआ होता है बेटा, उसका एक्सीडेंट हो भी जाए तो वो बच जाता है, मरता नहीं है।
ये रीजन है और ये हंड्रेड परसेंट साइंटिफिकली रीजन है।
एक तरह से एक ये ज्योतिषीय रेमेडी भी कह सकते हैं इसे हम।
आप रेमेडी बोलिए, इसको बोलते तीसरा घर एक्टिव करना, यहाँ कलावा बांध के ये एक्टिव।
जी।
अब आपको तो पता नहीं ना, आप ज्योतिषी हो, ज्योतिषी पैसे बोल लेते हैं, रोज जा नहीं सकते।
जी बिल्कुल।
अब ये ग्रह कहीं घूम के मौत के घर में आ गया तो क्या होगा? तो वो जो हमारे ऋषि मुनियों ने सोचा कि भाई इनके हाथ पे कलावा बांध दो।
जी।
औरतों को तो परमानेंट दे दी चूड़ियां, है ना।
अच्छा।
ज्यादातर लड़कियों के साथ में भी हाथ से उनके साथ होते हैं जिनके हाथों में चूड़ियां नहीं होती। आजमा के देख लेना, पुरानी फोटो निकाल के देखो जहां हो चुकी है, समझ गए। और जिनके हाथ में चूड़ियां होती हैं, बुरा हो सकता, मर नहीं सकती। बुरा होना कुंडली में अलग चीज है।
एक सवाल मेरा गुरुजी, अभी जैसे हम रेमेडी की बात कर रहे हैं तो एक सवाल मेरा भी है, जैसे घर के बाहर लो-, लोग जनरली नींबू मिर्ची लगाते हैं कि नींबू मिर्ची लगाएंगे तो बुरी नज़र, नेगेटिव एनर्जी, कोई भी बुरी चीज़ आपके घर में नहीं आएगी, तो क्या इससे क्या फ़ायदा होता है?
हाँ। हम्म, बिल्कुल सही,
बहुत से लोग जो है अपने अ, प्रतिष्ठानों के बाहर लोबान का धुआं करते हैं, जलाते हैं, घर में भी इसका धुआं करते हैं। तो क्या ये दोनों चीज़ें जो हैं नेगेटिव एनर्जीज़ को ही बाहर रखने के लिए हैं, क्यों करते हैं?
मैं दोनों का जवाब दे देता हूँ ना।
जी।
<laughs> नींबू मिर्ची पीला और हरा रंग, यही है।
जी।
हरी मिर्ची के साथ हरा नींबू लगा दो, बेकार है लगाना,
अच्छा।
ठीक है। फिर पुराने समय के अंदर जब तुम पैदा हुई थी तब कोई घर बनाता था ना, तो वो एक मटकी पे काला सा रंग करके लाल रंग की जीभ निकाल के ये चौड़ी सी लाल रंग की मूछें बना के वो कोठी पे लगाया करता था,
जी।
बिल्कुल बिल्कुल
जी, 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 बिल्कुल।
<laughs> नजर ना लगे।
जी।
आजकल नई चीज आ गई है, नजर ना लगने वाला चाइनीज यंत्र आ रहा है जो बाहर लटकाते हैं,
जी, जी, जी।
जी, जी।
हाँ जी, हाँ
बिल्कुल टांग देते हैं।
है ना, वो भी ब्लू और व्हाइट है।
जी।
राहु और चंद्र दुश्मन है, दोनों ऑपोजिट कलर।
जी। जी।
लाल और काला, वो जो मटकी वाली बात बोली थी, मंगल और शनि आपस में दुश्मन है। पीला और हरा बृहस्पति और बुध ये आपस में दुश्मन है। ये जब ऑपोजिट कलर लगे हुए होते हैं तो कोई भी इनको फोकस करके किसी एक रंग के ऊपर कंसंट्रेट कर ही नहीं सकता, तो उसमें डिस्ट्रैक्शन पैदा होती है। तो खराब मंगल वाला नजर लगाता है, तो जब वो दो रंगों में उलझ जाएगा ना तो उसकी सोच भटक जाएगी। वो जो एक फोकस होकर के एक तीसी तीखी नजर नजर उसने मारनी है ना, वो पड़ ही नहीं सकती।
अच्छा।
और ये आंखों की ताकत का खेल होता है। और ये सच बात है कि जिसका मंगल बहुत खराब हो, वो कहीं जी भर के जेलस की नजर से देख ले ना, तो वो पहाड़ को भी फाड़ सकता है।
जी, इनके कोई साइन होते हैं, पता चल सकता है कि इनका मंगल खराब है, कोई हरकत इस तरह की जिससे हम पहले से ही सचेत हो जाएं?
ये सच्चाई है। मोटे मोटे होंठ हो ना, बस वहाँ से बचो।
अच्छा।
गुरुजी, इस Podcast में सच में बहुत मज़ा आया आपके साथ। ज्योतिष को इतनी गहराई से हमने भी जाना है ना, जैसे चार दशक आपने लगाए।
बिल्कुल बेटा,
बहुत बहुत धन्यवाद गुरुजी, आपने अपना कीमती वक्त इस Podcast के लिए हमें दिया। नमस्कार गुरुजी।
खुश रहो बेटा, सुखी रहो, माता रानी सदा सुखी रखे, खुशियाँ बख्शे, तंदुरुस्तियाँ बख्शे। जय माता की।
तो आज का Podcast बेहद खास रहा। आज हमारे इस Podcast के खास मेहमान रहे Gurudev GD Vashist जी, जिन्होंने ज्योतिष के रहस्य हमें बताए। ऐसे ही Podcast आप सभी के लिए हम लेकर आते रहेंगे। अगले Podcast में फिर आपसे मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।